Hey everyone, welcome back to my channel. अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं so welcome to my channel. मेरे चैनल पे आपको सारे जॉब्स रिलेटेड अपडेट मिलते रहेंगे, इसलिए सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। सो, आज मैं ये indigo की वेबसाइट पे जो आपको दिखा रही हूँ वो वैकेंसीज आ रखी है cabin crew रिलेटेड। सो अगर आप cabin crew jobs के लिए इंटरेस्टेड हैं या फिर आप मेरे चैनल पहले से भी फॉलो करती आई हैं तो आपको मालूम होगा कि indigo सिर्फ गर्ल्स हायर करती है Cabin Crew के लिए। अगर आप ground staff के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पे दूसरे वीडियोस देख सकते हैं जिसमें बॉयज़ एंड गर्ल्स दोनों ही एलिजिबल है। बट अगर आप क्रू बनना चाहते हैं तो सिर्फ ये वीडियो गर्ल्स के लिए स्पेशली, एंड अगर कोई बॉय देख रहे हैं तो you can forward this video to your sister और समवन you know जिनको ये नीड है, ठीक है। So now we will talk about कि indigo की October Month की vacancies कहाँ कहाँ पे हो रही है, कौन से डेट पे हो रही है, क्या टाइमिंग है उनकी और हमें किस तरह से उसके लिए जाना चाहिए, अप्लाई करना है या नहीं करना है, सारी चीज़ें हम इस वीडियो में बात करेंगे। So let's get started. तो जैसा कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, यहाँ पे आपको एक येलो कलर की तीन लाइंस दिख रहे होंगे। यहाँ पे आपको साइन अप का ऑप्शन मिल जाएगा। पहली बार अगर आप indigo के वेबसाइट पे आए हैं एंड आप चाहते हो कि indigo पे आप अपना एक अकाउंट बना के रख ले तो आप साइन अप कर सकते हैं। बाकी indigo में कैसे फॉर्म फिल करना है आपको ये वाली वीडियो में मिल जाएगी कि किस तरह से indigo में फॉर्म फिल करते हैं for the cabin crew. Okay, so cabin crew के प्रोफाइल बनने के बाद आप व्यू प्रोफाइल में चेक कर सकते हैं, आपकी प्रोफाइल वहाँ दिख जाएगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, उस लिंक पर क्लिक करने के बाद आप इस पेज पे आएंगे। ये indigo की जेन्युइन वेबसाइट है। indigo ज़ीरो रुपीज़ चार्ज करती है interviews के लिए, चाहे वो interview से पहले हो interview के बाद हो। तो कभी भी कोई फ्रॉड वगैरह का या फिर कुछ कंसर्न लेके आना हो या कंफर्म करना हो तो मेरा कमेंट सेक्शन हमेशा खुला है, आप सभी प्लीज़ एक बार ज़रूर पूछे किसी को भी पैसे देने से पहले, ठीक है। सो ये सितंबर मंथ की vacancies है जो कि मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पर अपडेट कर रखी है। ये अब आ गई October Month की vacancies. सो अभी जो आपको स्क्रीन पे दिख रही है in flight service interview schedule for October 2024। So first जो ब्लू कलर की लाइन है ये एक लिंक है, ठीक है। उस लिंक पे क्या लिखा है, for candidates with no flying experience. And second वाली जो लिंक है सीनियर कैबिन अटेंडेंट ट्रेनी, वो है आपकी फ्लाइंग एक्सपीरियंस। तो जब भी आप अप्लाई करेंगे तो आप अपने इस ब्लू लिंक पे क्लिक करके अप्लाई कर लेना। आप अगर फ्रेशर्स हो तो फ्रेशर वाला लिंक पे अप्लाई करना एंड एक्सपीरियंस है तो एक्सपीरियंस वाले लिंक पे आपको अप्लाई करनी है। इसीलिए दो तरीके के लिंक वो दे रखे होते हैं। अब हम नीचे चलेंगे तो अब ये मत समझ लेना कि फ्लाइंग एक्सपीरियंस वाले के नीचे डेट्स एंड लोकेशन है, तो ये फ्लाइंग वालों के लिए है, जो नॉन फ्लाइंग है उनके लिए नहीं है, ये फ्रेशर्स के लिए है, ठीक है। एंड एक्सपीरियंस बंदे भी यहाँ पे आराम से जा सकते हैं। आपको indigo की तरफ से कोई मेल रिसीव नहीं होगी, आपको खुद ही यहाँ पे फॉर्म फिल करे बिना ही या फिर फॉर्म फिल करके भी आप आराम से लोकेशन पे जा सकते हैं। यहाँ पे सबसे पहली बात करेंगे इवेंट वन, इवेंट टू, इवेंट थ्री करके जो है इसको आपको इग्नोर करना है। काफ़ी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये वन टू थ्री फोर क्या है, वो डेट नहीं है, वो बता रहे हैं कि पहला इवेंट है यहाँ पे, दूसरा इवेंट यहाँ पे है, तीसरा इवेंट यहाँ पे है। Event is equal to program, जो भी उनका प्रोग्राम सेटिंग है। फर्स्ट interview आपकी फर्स्ट October को है जो कि दिल्ली में होने वाली है, साकेत में, ठीक है। टाइमिंग आपको दिख रही होगी एंड I hope आपको समझ में आ रही है कि किस तरह से क्या चीज़ें मैं आपको समझा रही हूँ। फिर भी डाउट होती है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Interview डेट थर्ड October आप देख सकते हो, अहमदाबाद में, गुजरात में है। सो गुजरात से मुझे काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे, you can easily apply for this position.
Next we will talk about interview fourth October को जो है वो मुंबई में है। आप देख सकते हैं स्क्रीन पे पूरी डेट्स सब बता रखे हैं, टाइमिंग बता रखी है, एड्रेस सब कुछ बता के रखे होते हैं। गूगल पे एक बार आप ज़रूर चेक कर लेना अगर आपको कन्फ्यूजन होती है। पिन कोड वगैरह भी वो सारी डिटेल में दे रखे होते हैं। चार अक्टूबर को दो और इंटरव्यू है, जैसा कि हम देख सकते हैं आपका जयपुर में भी है एंड कोलकाता में भी है। So I have a lot of subscribers from Kolkata city, so this is your chance, definitely go for it. Fine. Next we will talk about fifth October को दो इंटरव्यू है, एक है आपका दिल्ली में, दूसरी है आपका मणिपुर में। और एक चीज़ मैं बता दूँ, indigo पोस्टपोन भी करते रहती है, तो रोज़ वेबसाइट चेक करते रहिएगा कि कौन सा डेट आज है या नहीं है, या फिर आप जिस डेट के लिए जाने वाली हो वो डेट अभी तक दिख रही है या नहीं दिख रही है। काफ़ी इंटरव्यूज़ पोस्टपोन कर देती है वो, उसके बाद काफ़ी इंटरव्यूज़ डेट वो ऐड भी कर देती है। सो आपका लोकेशन में अगर नहीं है तो हो सकता है आपके लोकेशन भी अक्टूबर मंथ एंड तक भी वो ऐड कर देते हैं। तो रोज़ आप एक बार चेक करते रहिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है मैंने। अभी हम बात करेंगे फिफ्थ अक्टूबर का हमने बता दिया। सिक्स अक्टूबर को आप देख सकते हो बेंगलुरु में इंटरव्यू है एंड सेवन्थ ऑफ अक्टूबर को बगदोगरा में इंटरव्यू है। टाइमिंग आप सबका देख लेना, दस से एक बजे का है तो दस से एक बजे के बीच जानी है, दस से बारह बजे की है तो बारह बजे के बीच जानी है, आठ से बारह है तो आठ से बारह जानी है। जो टाइमिंग है आपको वही फॉलो करनी पड़ेगी। सेवन्थ ऑफ अक्टूबर को तीन इंटरव्यू है। फर्स्ट हम देख सकते हैं बगदोगरा में है, सेकंड हम देखें देहरादून में है एंड थर्ड है केरला में। सो अगर आप इन तीनों जगह से बिलोंग करते हैं, मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, तो गो फॉर इट। अप्लाई करना नहीं करना ये आप पे डिपेंड करता है, कोई मैंडेटरी नहीं है, it's all on you. Fine. Eighth of October की हम बात करेंगे तो एट्थ ऑफ अक्टूबर को हैदराबाद में इंटरव्यू है, ठीक है, for the cabin crew. Ninth October को दो इंटरव्यू है, दो दो, दो इंटरव्यू, एक है पुणे में, दूसरी है दार्जिलिंग में, वेस्ट बंगाल। सो दार्जिलिंग से जो भी इंटरव्यूज़ के लिए जाना चाहती है you can go for it. Tenth of October की हम देखेंगे तो टेंथ ऑफ अक्टूबर में दो इंटरव्यू है। First it is in Mumbai and second it is in Delhi. So Delhi Mumbai जो भी है, दिल्ली मुंबई तो ठीक है, पर दिल्ली के लोकेशन मोस्टली अलग अलग होते हैं, तो आप चेक करते जाना। ऐसा नहीं कि एक लोकेशन देखा तो वही वाले हर डेट पे चले गए। दिल्ली के बहुत सारे लोकेशन है जहाँ पे इंटरव्यू कंडक्ट कराती है indigo, तो हमेशा लोकेशन कंफर्म करके जाना है and be safe always. Tenth of October के बाद इलेवेंथ अक्टूबर को है दो जगह पे इंटरव्यू। फर्स्ट आपका चंडीगढ़ सिटी में है and then it is in Lucknow. So I have a lot of subscribers from Lucknow too, जो मुझे काफ़ी कमेंट्स करते हैं। So this is a good chance for you कि आप जा सकते हैं, बिकॉज बहुत ही कम चांसेस होती है कि चंडीगढ़ लखनऊ वगैरह में वो इंटरव्यू कंडक्ट कराएं। Then we will talk about thirteen of October, Noida में इंटरव्यू है। It is in sector thirty seven botanical garden metro. So आप यहाँ पे लोकेशन वगैरह गूगल पे डाल के आराम से जा सकते हैं। नोएडा में भी बहुत कम ही इंटरव्यू कंडक्ट कराते हैं, but it's a very good कि नोएडा, गुड़गांव, दिल्ली वो तीनों जगह इंटरव्यूज कंडक्ट करा रहे हैं। Then we will talk about fourteen of October. Fourteen of October it is in Guwahati and um, fifteenth of October as we can see it is in Kolkata. So if you are from Kolkata, again this is your chance, you can definitely go for it. Next we will talk about sixteenth of October. So sixteenth of October we have two interviews. First it is in Delhi and second it is in Ahmedabad. Fine. I hope you are getting my point, and if you are having a little bit of doubt, let me know in the comment section. Next we will talk about seventeenth of October.
As we can see, there are two interviews. First it is in Mumbai and second it is in Madhya Pradesh, Indore. So if you are from Indore, you can definitely go for it. Guys, only girls can apply for this interview, so don't go boys, आपको घूम के आना पड़ेगा। Next we will talk about 18th of October. 18th of October, as we can see, it is in Kochi. So Kochi के एड्रेस उन्होंने यहाँ पे मेंशन कर रखा है, काफ़ी बड़ा एड्रेस है। और copy the address and just put it in on Google and look for the location, आपके लिए ईजी पड़ जाएगी। नाइनटीन्थ ऑफ अक्टूबर को we can see that it is in Delhi and tower A Delhi में है। सो दिल्ली की लोकेशन दूसरी है, साकेत नहीं है, इसलिए ध्यान देना है दिल्ली के लोकेशन पे। Then we will talk about event number twenty eight, मतलब ट्वेंटी एट नंबर का interview कंडक्ट करा रहे हैं। सत्ताईस उन्होंने कंडक्ट करा लिया, अट्ठाईसवां नंबर उनका interview जो होगा वो होगा बीस अक्टूबर को कोलकाता में, ठीक है। So again it is in Kolkata. So as we can see Kolkata में बहुत ह्यूज हायरिंग हो रही है। सो अभी आप आराम से जा सकते हो। अगर आप एक बार रिजेक्ट हो चुके हो तो you can go twice, you can go thrice, you can go thrice, ठीक है। जितनी बार आपको जाना है उतनी बार you can go for the interview, but ज़्यादा जाके वहाँ पे सब बताना नहीं है कि आप कितनी बार यहाँ रखे हो, अनटिल एंड अनलेस आपको ना पूछे। ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर को as we can see there are two interviews. First, first it is in Bengaluru and second it is in Bagdogra. So if you are from Bagdogra, let me know in the comment section, because I don't remember if I have any subscribers from Bagdogra, Siliguri. Fine. 22nd October ko hum, as we can see, there are two interviews for again. First it is in Hyderabad, Hiyamatnagar, and the second it is in Kalimpong, West Bengal. So West Bengal area के दार्जिलिंग, कालिम्पोंग और कोलकाता ऐसे में होते रहते हैं। 23rd October we will talk about. There are, there are two interviews again in on 23rd of October. The first it is in Saket, New Delhi, and the second it is in Pune, Maharashtra. So if you people are from Pune, Maharashtra, you can definitely go for it. Or if you live nearby Pune or nearby Delhi, nearby Mumbai, so you can definitely travel for this interview. Okay, as we can see, 24th of October, there are three interviews on 24th. First it is in Mumbai, second it is in Kolkata, and the third it is in Lucknow again. So there's a second chance for Lucknow people who wants to go for the interview. And then we will talk about 25th of October. The first is in Jaipur. The location it is already mentioned and the timing is 8 to 11. Fine, this is your reporting time. Never miss, never go after 11 or never go after reporting time, because there you will face a lot of crowd and maybe आप बिना interview दिए घर आ जाओ, ठीक है। ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर को चंडीगढ़ में अगेन interview है। So if you are from Chandigarh you can definitely go for it. Next we will talk about twenty six of October जो कि दिल्ली में है again. Twenty seventh of October Manipur and location आपको दे रखा है, टाइमिंग आप देख लो ग्यारह से दो है, तो ऐसा नहीं कि आप वहाँ आठ बजे से पहुँच जाओ। Eleven to two P M location timing उन्होंने मेंशन करी है, it means उन्होंने होटल की टाइमिंग इसी तरह से बुक करी होगी, तो आप वहाँ पे दस बजे पहुँच सकते हैं, बट प्लीज़ आठ नौ बजे पहले जाके मत पहुँच जाना, आप ही को प्रॉब्लम होगी, you will will not get the place to sit somewhere और आपको धूप में कहीं भी खड़ा होना पड़ सकता है। Twenty eighth of October as we can see there are two interviews. First it is in Guwahati and second it is in Dehradun, Uttarakhand. Fine. And again twenty eighth October के एक और interview है, that is in Hyderabad. So आप देखते रहना कि एक डेट पे तीन है, एक डेट पे चार है, सो कभी कभी उस डेट पे और ऐड कर देते हैं, कोई और सिटी ऐड कर देते हैं। So just keep checking the website every day.
Then we will talk about twenty ninth of October को वेस्ट बंगाल कोलकाता में फिर से interview है। Thirtieth of October as we can see there are three interviews. So first it is in Bengaluru, second it is in New Delhi and the last interview it is in Shillong. So if you girls are from North East और you live nearby, so you can definitely go for Shillong. If you are from these places you can definitely go for it. So I hope आपको समझ आई हो। कुछ भी डाउट होती है तो कमेंट सेक्शन में मुझसे ज़रूर लिखिएगा। एंड Form Fill Up की वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आपकी इच्छा है तो भर सकते हैं, अगर नहीं इच्छा है तो नहीं भरे, कुछ मैंडेटरी नहीं है। सो बार बार आप कंफ्यूज ना होए, आपकी इच्छा काम। indigo बिल्कुल भी नहीं, नहीं, नहीं मांग रहा है कि आप Form Fill Up करके ही आओ। सिलेक्शन के बाद वो वैसे भी Form Fill Up करवाते हैं, इसलिए उन्होंने अभी ऐसा कर दिया कि आपकी इच्छा है तो आप भरो, वरना आप ना भरो। सो अगर आपको रेफरेंस में वीडियो चाहिए तो it is already given in my description box, आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। So this is it guys, I hope आपको समझ आई हो। एंड प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, बहुत मेहनत लगती है चीज़ों बनाने में, वीडियोज़ बनाने में। सो थोड़ा सा मोटिवेशन मुझे ज़रूर दीजिएगा मेरे वीडियो को लाइक करके, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके, एंड आप प्यारे कमेंट्स भी कर सकते हैं, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।